जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे निफ्टी और banknifty के बेस्ट टेक्निकल लेवल्स के बारे में, साथ में कुछ बेहतरीन स्टॉक के बारे में जिसके ऊपर आप swing trading या फिर इंटरडे का व्यू रख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको मैं बता दूं, मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं। मैं जो कुछ बता रहा हूं वो अपने अनुभव और टेक्निकल एनालिसिस के बेस से बता रहा हूं। तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है, इसके ऊपर कोई भी व्यू लेने से पहले आप अपना रिसर्च हंड्रेड परसेंट कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं निफ्टी के ऊपर। निफ्टी के ऊपर तीन सिनारियो में बात करेंगे हम। जैसा कि प्रीवियस डे में मैंने बताया उसके बारे में भी कुछ बताएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं निफ्टी के में प्रीवियस डे में मैंने क्या बताया था। मैंने आप लोगों को कल जब वीडियो डाला था उसमें मैंने बताया था कि निफ्टी को अगर ऊपर जाना है तो निफ्टी का जो लेवल्स है उसके ऊपर खुलना चाहिए। जो लेवल मैंने कल आपको वीडियो में दिया था, जाके चेक कर लीजिए। मैंने बोला था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का लेवल है, वहाँ ओपन होनी चाहिए और वहाँ पर टिकना चाहिए। एक गैप अप हुआ, बढ़िया बात थी, वापस उस गैप को भरने गया, यहाँ पे इस गैप को भरा है और उसके बाद में जो रैली दी है, विद सिस्टम अगर किसी ने ट्रेड किया होगा तो आज बड़ा पैसा बनाया होगा। सिस्टम की यूनिकनेस, सिस्टम की एक्यूरेसी आप सबने देख रखी है, बार बार उसको बताने की मुझे नहीं लगता कि कोई ज़रूरत है। अगर कोई नया है जिसको सिस्टम चाहिए या फिर कोई नया है जिसको लेवल्स चाहिए या और कोई हेल्प चाहिए तो मुझे व्हाट्सअप कर सकता है। व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पे आ रहे हैं। जिस बंदे ने यहाँ से पकड़ा होगा यहाँ तक, आप सोच सकते हैं कि आज उसने बड़ा प्रॉफिट लेके गया होगा। तो चलिए, ये तो बात थी आज की। जिसने कमाया वो भी बढ़िया, जिसने नहीं कमाया वो उसको भी कोई चिंता वाली बात है नहीं। कल के लिए क्या करना है वो बता देते हैं। देखिए, कल निफ्टी को हम बात करते हैं गैप अप होने की। तो अगर कल निफ्टी को ऊपर जाना है, ध्यान से सुनिएगा, अगर कल निफ्टी को ऊपर जाना है तो निफ्टी का जो हाल फिलहाल के लिए अच्छा रेजिस्टेंस है, ये जो निफ्टी का रेजिस्टेंस है वो है twenty five thousand two hundred forty. कितना है sir? Twenty five thousand two hundred forty. ये जो रेजिस्टेंस आपको दिख रहा है ये निफ्टी के लिए वीकली रेजिस्टेंस है और अच्छा रेजिस्टेंस है। कल अगर निफ्टी यहाँ पे खुलता है, इस रेजिस्टेंस के पास खुलता है, तो ध्यान दीजिएगा, पहले देखिएगा अगर गैप अप होता है तो वो स्ट्रेंथ को चेक कीजिएगा। अगर स्ट्रेंथ वीक होती है तो आपको फिर से क्या करना है सर, प्लीज़ वो जो गैप है वो गैप भरने के लिए आएगा, फिर ऊपर जाएगा। अगर कोई भी इंडेक्स, ध्यान रखिएगा इस बात का, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ। जब कभी भी कोई भी इंडेक्स अगर गैप अप होता है, अगर वो गैप भर के ऊपर जा रहा है तो इसका मतलब उसके स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है। होने के बाद अगर वो कंटिन्यू ऊपर जा रहा है तो उसके अंदर स्ट्रेंथ वीक है, उतनी स्ट्रेंथ नहीं है। मगर जब कभी भी वो गैप अप होने के बाद अगर वो गैप भरने के लिए, गैप फिल करने के लिए नीचे आया और फिर वो ऊपर की रैली देता है, इसका मतलब ये है कि उस स्टॉक के अंदर या उस इंडेक्स के अंदर अच्छा पोटेंशियल है। तो हमेशा ऐसे इंडेक्स या ऐसे स्टॉक को पकड़िएगा, वो बहुत अच्छा रिटर्न देने की कैपेबिलिटी रखते हैं। जैसा कि आज यहाँ पे हुआ, गैप अप हुआ, वापस गैप भरने के लिए आया, फिर जो रैली दी है वो बिंदास है। वैसा ही कुछ कल अगर निफ्टी गैप अप होता है, पच्चीस दो सौ चालीस के आसपास खुलता है, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ खुलने के बाद अगर गैप फिल करने के लिए आता है तो बढ़िया बात है, नहीं तो ये वीकली रेजिस्टेंस है, यहाँ पे स्ट्रेंथ को चेक कीजिएगा। कल जो था वो मंथली रेजिस्टेंस था, आज जो मैं बताने जा रहा हूँ वो वीकली रेजिस्टेंस है। अगर यहाँ पे इस वीकली रेजिस्टेंस को तोड़ के अगर ऊपर निकल जाता है तो फिर आपने स्ट्रेंथ चेक करनी है और ऊपर का रनिंग के लिए घुस जाना है। जहाँ तक मार्केट लेके जाता है वहाँ तक जाना है, प्रॉफिट को कमाना है, बिंदास रहना है, खुशियाँ घर लेके जानी है। अब बात कर लेते हैं अगर यहाँ पे खुलने के बाद स्ट्रेंथ को लूज़ कर लेता है तो ध्यान दीजिएगा पंद्रह मिनट की फर्स्ट कैंडल जो होती है उसको मार्क कीजिएगा और मार्केट अगर नीचे के लिए आता है तो आपने भी मार्केट के साथ नीचे आना है। आपका नीचे का जो टारगेट रहता है वो रहता है twenty four thousand nine hundred ninety. इस बात को नोट कर लीजिएगा। ये जो एरिया है यहाँ पे मार्केट एक बार रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है, फिर यहाँ से रैली कंटिन्यू कर सकता है। ये एक बात थी गैप अप होने पर। गैप अप होने में दो सिनारियो बताए हैं, एक पच्चीस दो सौ चालीस के पास खुले और वीकली लेवल के ऊपर चला जाए तो बिंदास होके जाइएगा, फिर जो वीकली लेवल है वो रेजिस्टेंस का नहीं सपोर्ट का काम करेगी। दूसरा मैंने बोला है अगर यहाँ पे खुलने के बाद स्ट्रेंथ को लूज करता है तो नीचे अगर आता है तो आपने पहले नीचे का व्यू लेना है, यहाँ पे आने के बाद देखिएगा वो यू टर्न लेने की कोशिश करेगा, यहाँ से आएगा तो यहाँ यू टर्न लेने की कोशिश करेगा, यहाँ से स्ट्रेंथ को फिर चेक करना है और स्ट्रेंथ अगर आपको देती है सेवेंटी टू से ऊपर तो बिंदास होकर आपने यहाँ से यहाँ तक की रैली पकड़नी है। ये बात थी आपने गैप अप होने की। अब हम बात कर लेते हैं साइडवेज कहाँ से कहाँ तक है। ध्यान दीजिएगा कल निफ्टी अगर इसी एरिया में खुलता है, जो लेवल है वो है पच्चीस एक सौ तीस से लेकर पच्चीस जीरो बावन तक, फिफ्टी टू तक, इस एरिया में अगर खुलता है मार्केट क्या है, मार्केट साइडवेज है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, पच्चीस एक सौ तीस से लेकर पच्चीस जीरो बावन, पच्चीस हज़ार जीरो फिफ्टी टू से लेकर twenty five thousand zero thirty तक अगर रहता है तो इस एरिया में अगर निफ्टी खुलता है तो हंड्रेड परसेंट साइडवेज है। मस्ती मत कीजिएगा, आराम से रहिएगा, घर का काम कर लीजिएगा, फ़ायदे में रहेंगे। ये बात थी साइडवेज की। अब बात कर लेते हैं गैप डाउन की। मुझे गैप डाउन कहाँ चाहिए? मुझे अगर निफ्टी को नीचे जाना है तो मुझे गैप डाउन चाहिए, वो कम से कम चाहिए चौबीस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे। कितना चाहिए सर? चौबीस नौ सौ पचास के नीचे। ध्यान दीजिएगा चौबीस नौ सौ पचास के नीचे अगर खुलता है, साथ में मुझे स्ट्रेंथ भी चाहिए। अगर नीचे की स्ट्रेंथ मिलती है तब ठीक है, नहीं तो कहीं वो गैप डाउन होने के बाद यहाँ से अगर रैली शुरू करता है तो फिर वो बिंदास अच्छी रैली देगा। अगर नीचे खुलता है, इस ब्लैक लाइन के नीचे खुलता है, अगर उसके बाद स्ट्रेंथ को पक्का ध्यान दीजिएगा, सिस्टम को साथ लेके चलिएगा, तभी फ़ायदा हो पाएगा। सिस्टम आप लोगों को फ्री में दे रखा है, कोई नया भाई है तो व्हाट्सअप कर लीजिएगा, उसको भी सिस्टम हम दे ही देंगे। सिस्टम को ध्यान दीजिएगा और पूरी रैली पकड़िएगा। जो पहला टारगेट आपका रहता है वो रहता है चौबीस आठ सौ पचास का। मैंने निफ्टी के ऊपर जितने भी सिनारियो बनते हैं सारे आप लोगों को डिटेल में बता दिए हैं, फिर भी कोई दिक्कत है तो व्हाट्सअप कीजिएगा, मैं हंड्रेड परसेंट आपकी हेल्प करूँगा। सुबह मैंने शॉर्ट्स डाले थे और कल भी मैं कोशिश करूँगा कि शॉर्ट वीडियो डालूँ जिससे आपको हेल्प मिल सके। ध्यान दीजिएगा, मार्केट के साथ जितना नहीं है, मार्केट को टेक्निकली बीट करना है, हमेशा टेक्निकल ही सर्वोपरि है, उसे लेके चलना है। मैं सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल के ऊपर काम करता हूँ, ये बात मैंने हज़ारों बार बोली, आज मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ। ध्यान दीजिएगा, अगर काम करो तो एक के ऊपर करो, दो नाव में पाँव रखोगे डूबने के अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा।
चलिए अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। अगर यहाँ तक आप रुके हैं तो आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आने वाले हमारे बेहतरीन वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें। चलिए यहाँ बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी के ऊपर क्या हो सकता है, पहले बात करते हैं बैंक निफ्टी कहाँ से कहाँ तक का हमें क्या चाहिए। देखिए लेवल्स का जादू आप सबको पता है। देखिए कहाँ से एग्जैक्टली आज ने क्या लिया, सपोर्ट लिया। ये क्या था, एक साइकोलॉजिकल लेवल था, वहाँ से मुड़ा और ऊपर वापस रेजिस्टेंस कहाँ किया, यहाँ भी देख लीजिए। ये है हमारे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का जादू जो आपको हर रोज़ हम दिखाते हैं। चलिए अब बात करते हैं कल क्या हो सकता है उसके बारे में। अभी बैंक निफ्टी है वो कहाँ तक चाहिए, मुझे गैप अप चाहिए, निफ्टी चाहिए 51,386 के ऊपर अगर ओपन होता है, ये एरिया है यहाँ पे अगर ओपन होता है और विद स्ट्रेंथ ऊपर होता है तो फिर हमारे लिए बेस्ट है। और ऊपर के जो लेवल्स हैं वो यहाँ पे जो लेवल है ये वीकली लेवल है और ऊपर जो लेवल है वो क्या है सर, वो डेली लेवल है। अगर कोई भी चीज़ हायर टाइम फ्रेम से लोअर टाइम फ्रेम की तरफ जाती है तो मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ा रखा है क्या होता है, तो ध्यान दीजिएगा। अगर यहाँ से अगर स्ट्रेंथ पकड़ लेता है तो फिर क्या होगा, एक अच्छी स्ट्रेंथ हमें मिल सकती है। हमारा फर्स्ट टारगेट रहता है वो 51,517 रहता है और जो हमारा सेकंड टारगेट रहता है वो हमारा रहता है 51,831। दोनों टारगेट अच्छे हैं। अगर इसको भी तोड़ के ऊपर निकल जाता है, जो टारगेट है वो दूर है, मैं पक्का लाइव मार्केट में आऊँगा तो आप लोगों को दे दूंगा, अगर नहीं आ पाया तो मैं व्हाट्सअप कर दूंगा। दो टारगेट मैंने ऊपर के बता दिए। मार्केट में स्ट्रेंथ है, मार्केट ऊपर जाने का पोटेंशियल रखता है। मैंने कल भी बोला था मार्केट के अंदर एक मुझे स्ट्रेंथ दिख रही है, मार्केट नीचे जाने के बजाय ऊपर जाने की ज़्यादा कैपेबिलिटी लगता है। चलिए अब बात करते हैं गैप डाउन होने की। मुझे गैप डाउन चाहिए कम से कम 51,000 के नीचे। जब तक 51,000 के नीचे नहीं खुलेगा मार्केट के अंदर वीकनेस नहीं आएगी, कम से कम इस एरिया के अंदर। और मुझे हाल फिलहाल लग नहीं रहा कि इतना बड़ा गैप डाउन हो सकता है। कम से कम जो 300 पॉइंट का गैप डाउन होना के लिए एक बहुत बड़ी बैड न्यूज़ चाहिए। इस एरिया में अगर खुलता है, इस एरिया में अगर खुलता है तो 51,000 के नीचे और 50,850 के बीच में यहाँ पर फिर मार्केट क्या होगा, पोज लेगा, यहाँ पे साइडवेज हो सकता है। तो अगर गैप डाउन भी होता है तो गैप डाउन होने पर जब तक 50,850 के नीचे ना जाए कृपया करके ट्रेडिंग ना करें, फ़ायदे में रहेंगे। चलिए ये बात थी गैप डाउन होने की। अभी बात करते हैं सर साइडवेज कहाँ से कहाँ तक है। कल अगर निफ्टी जो है वो आपका खुलता है 51,272 से लेके 51,386, ये जो आपको नैरो रेंज दिख रही है इसके बीच में अगर खुलता है तो कुछ मत कीजिएगा, एंजॉय कर लीजिए। लाइफ एंजॉय करने भी ज़रूरी है, ट्रेडिंग तो चलती ही रहती है। ठीक है दोस्तों, ये तीनों लेवल नोट कर लीजिएगा, मज़ा आ जाएगा। कोई दिक्कत हो तो भाई को याद कीजिएगा, भाई आप ही के लिए है। अब बात करते हैं उन बेहतरीन स्टॉक की जो आपके लिए लाया हूँ। एक स्टॉक स्टॉक है जिसके ऊपर आप इंटरडे में फोकस कर सकते हैं और दूसरा स्टॉक है जो आपके लिए swing trading के लिए है। मैंने आपसे वादा किया था कि कल से मैं कुछ और स्टॉक लाऊंगा, इसलिए आज लाया हूं। और साथ में वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे डिफरेंस किया जाता है इंटरडे और swing trading में। एक चीज़ सिखाऊंगा, अगर आप लोग चाहेंगे तो कल वीडियो में एक और चीज़ बेहतरीन सिखाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इंटरडे स्टॉक की। इंटरडे जो स्टॉक है वो है Inox wind, I N O X, ठीक है। इसके अंदर क्या है, अभी ये यहाँ जहाँ पर प्रेजेंटली चल रहा है वो है 241 का लेवल। यहाँ पे एक जोन बन रहा है, क्या है ये कोई डिमांड और सप्लाई जोन नहीं है, यहाँ पे एक जोन बन रहा है। अभी इस जोन को मैंने क्यों ड्रॉ किया मैं बता देता हूँ आप सबको। देखिए, अगर मार्केट को, अगर मार्केट को या पर्टिकुलर स्टॉक को, जो विंड स्टॉक है, इसको अगर कल को ऊपर जाना है तो इसको कहाँ खुलना पड़ेगा, इसको खुलना पड़ेगा 246 के ऊपर। कहाँ खुलना पड़ेगा, 246 के अगर ऊपर खुलता है तो हम क्या करते हैं, इसको ऊपर का सिनारियो रखते हैं। ये इंटरडे के लिए स्टॉक है, ध्यान से दीजिएगा, सुन लीजिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। 246 के ऊपर खुलता है इंटरडे में तो फिर हम एक नया लेवल देख सकते हैं। जो पहला आपका टारगेट निकलता है वो ऑलमोस्ट जो निकलता है दो सौ बावन, दो सौ चौवन, दो सौ छप्पन, ये टारगेट है। छोटे छोटे टारगेट है क्योंकि स्टॉक भी दो सौ रुपये का है, आपको पता है। अगर दो सौ रुपये का स्टॉक है तो अपर सर्किट लगने में उसे कितने रुपये चाहिए, तो इतन अगर वो 246 के ऊपर खुलता है तो दस रुपये ऐड कर लीजिएगा, दो सौ छप्पन पे तो वो अपर सर्किट में फंस जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, सुनिएगा, समझिएगा, देखिएगा, फिर परखिएगा, ठीक है। इसके ऊपर खुलता है तो बिंदास रहिएगा, हम बाई साइड में जा सकते हैं। अब बात कर रहे हैं गैप डाउन होने की। क्या बात करते हैं, अब बात करते हैं गैप डाउन होगी। कल अगर ये गैप डाउन हो जाता है, कहाँ गैप डाउन हो जाता है, कम से कम जो गैप डाउन होना चाहिए वो चाहिए दो सौ चालीस के नीचे। अगर दो सौ चालीस के नीचे खुलता है तो आपका जो फर्स्ट टारगेट रहता है वो रहता है आपका दो सौ छत्तीस। ये दोनों इंटरडे के लिए है, ध्यान दीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ इंटरडे में यूज़ कीजिएगा। अभी इसी स्टॉक के ऊपर कहाँ से कहाँ ट्रेड नहीं करना है, ये जब तक दो सौ बयालीस से लेकर दो सौ छियालीस के बीच में, 242 से लेकर 246 के बीच में अगर रहता है तो प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा, ट्रेडिंग करने की ज़रूरत नहीं है। ये बात थी इंटरडे स्टॉक की। अब देखते हैं इस पर कल क्या होता है। आज मैंने जो स्टॉक दिया उसका रिव्यू भी कर लेते हैं। आज जो मैंने स्टॉक दिया उसका था मोरपेन। क्या था? मोरपेन, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था। मैंने टारगेट दिया था सौ रुपये का और मार्केट ओपन हुआ और यहाँ पे हमारा टारगेट हिट हो गया। ये है क्या सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का जादू जो आपके सामने है। मैंने दिया था 96 के ऊपर खुलना चाहिए, 96 के ऊपर खुला और सौ रुपये का टारगेट था, चार रुपये का रेंज थी और वो हिट हो गई। आप बोलेंगे सर चार ही रुपये क्यों? अरे गुरुजी पाँच रुपये अगर भाग जाएगा तो अपर सर्किट लग जाएगा, पाँच पाँच रुपये मतलब पाँच परसेंट। इसीलिए आपको टारगेट बिल्कुल बिंदास होकर दिया था, अचीव हो गया होगा। जिसने ले लिया वो भी मजे कीजिए, जो नहीं लिया वो टेंशन की बात है नहीं। अब हम बात कर लेते हैं किसकी सर, उस बेहतरीन स्टॉक की जिसके ऊपर आप क्या कर सकते हैं, swing trading कर सकते हैं। और लास्ट में एक इंपॉर्टेंट बात पढ़ाऊंगा, रुकेंगे तो सीखेंगे, नहीं रुकेंगे आप लोगों की मर्जी है। तो स्टॉक का नाम है वो आपका है प्रिज्म जॉनसन। इसके ऊपर क्या हो सकता है ध्यान दीजिए दोस्तों, गजब का स्टॉक है, गजब का पोटेंशियल है, गजब का पैटर्न है इसके अंदर, फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है। करना क्या है देखिए, अगर कल ये आपको 202, 203 या 204 के आसपास मिलता है तो इसके ऊपर स्विंग ट्रेड बनता है। ध्यान दीजिएगा, अगर ये 209 के ऊपर खुलता है तो इसके ऊपर इंटरडे भी बनता है, मगर मैं आपको इंटरडे की सलाह नहीं दे रहा, मैं आपको यहाँ पे स्विंग ट्रेड की बात कर रहा हूँ। अगर ये 200 के आसपास मतलब 202, 200, 204 के आसपास मिलता है तो इसमें बिंदास होकर आप स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं। एक अच्छा पोटेंशियल देने वाला स्टॉक है। अब आप बोलेंगे सर इसमें ऐसा क्या है जो आपको यहाँ पे स्विंग ट्रेडिंग दिख रही है।
मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ। चलिए आपको कुछ चीज़ दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ है पेज जॉनसन, यहाँ शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए कितना है, seventy four point eight seven percent तो ओनली प्रमोटर के पास है। और हम स्विंग ट्रेडिंग हमेशा तब करते हैं जब क्या हो, D I S, D I I plus F I I और प्लस प्रमोटर को मिलाकर जो शेयर होल्डिंग पैटर्न चाहिए वो कम से कम सेवेंटी टू परसेंट चाहिए चाहिए मुझे। मगर अगर यहाँ पे देखूँ तो ओनली प्रमोटर के पास कितनी है, सेवेंटी फोर परसेंट है। फिर हम बात करें नीचे अगर स्क्रॉल करके दिखाऊँ आपको तो एफ आई एस के पास कितनी है, तीन परसेंट है, और डी आई एस के पास कितनी है, पाँच परसेंट नाइन फोर है। तो टोटल जो मिलती है वो ऑलमोस्ट मिलती है अस्सी परसेंट से भी एटी टू परसेंट के आसपास। तो दोस्तों गजब के शेयर होल्डिंग पैटर्न है, गजब का पोटेंशियल है इस स्टॉक में, बहुत अच्छे फंडामेंटल अच्छे हैं। इसके अंदर मैं आपको स्विंग ट्रेडिंग की सलाह हंड्रेड परसेंट दूंगा, बिंदास होकर आप इसके ऊपर स्विंग ट्रेड कर सकते हैं। अभी हम बात कर लेते हैं उस स्टॉक को जो मैंने पहले दिया था, जिस पे मैं स्विंग ट्रेड आपको नहीं इंट्राडे दे रहा हूँ। ये देखिए, ये वो स्टॉक है आइनॉक्स विन। इसके ऊपर देखिए आप यहाँ जब जाएंगे, जो सेल होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि सेल होल्डिंग पैटर्न कितनी है, ओनली प्रमोटर की होल्डिंग कितनी है, फोर्टी एट परसेंट, पब्लिक के पास कितने हैं, फिफ्टी वन परसेंट। उसमें भी देखिए, इसको मैं नीचे स्क्रॉल करके दिखाऊं तो तेरह परसेंट तो डी आई एस के पास है और नौ परसेंट एफ आई एस के पास है। अगर सारी होल्डिंग मिलाते हैं फिर भी sixty, sixty five, sixty seven percent से ऊपर ये होल्डिंग नहीं जाती। इसलिए बोलते हैं स्विंग ट्रेडिंग हमेशा उसमें करनी चाहिए जिसके अंदर कम से कम सेवेंटी टू परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग किसके पास हो, स्ट्रॉन्ग हैंड के अंदर हो। तो ध्यान दीजिएगा इस बात का, इसलिए मैंने उसको स्विंग ट्रेड दिया, इसको मैंने इंटरडे दिया, यही रीजन था। तो उम्मीद करता हूँ आज की जो लर्निंग दी है ये आप लोगों के काम आई होगी, नोट की होगी। अगर नोट करेंगे तो फ़ायदे में रहेंगे, नहीं करेंगे आप लोगों की मर्जी है। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा हमेशा। दोस्तों खुशियाँ बांटना सीखिए। अगर यहाँ तक रुके हैं, आपको लगता है ये चैनल काम का है तो प्लीज़ चैनल को शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद, जय भारत, जय श्री कृष्णा।